हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है श्वेता। स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल Lucknow Learning में। लिसनर्स, आज के इस वीडियो में हम the process and techniques of decision making के बारे में जानेंगे, यानी कि decision-making के कौन-कौन से प्रोसेस हैं और टेक्निक्स कौन-कौन से हैं, तो उसके बारे में देखते हैं क्या-क्या बातें कही गई हैं। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि decision making process in management involves various steps, several steps and techniques to ensure effective and informed choices. Here an overview. क्या कहने का मतलब है कि जो decision making process है management में, उसमें बहुत सारे स्टेप्स आते हैं, टेक्निक्स आती हैं, जो कि इंश्योर करती है कि जो हमारे चॉइसेस हैं वो इन्फॉर्म्ड और इफेक्टिव चॉइसेस के लिए बेसिकली बताते हैं। यहाँ पर कुछ देखिए ओवरव्यू दे रखा है इसके बारे में, तो क्या क्या चीजें हैं तो उसके बारे में बात कर ले। तो पहला decision making process की बात करें, कौन कौन से प्रोसेस हैं, तो वन बाय वन डिस्कशन करेंगे लिसनर्स। तो सबसे पहला आता है प्रोसेस हमारा आइडेंटिफाइंग द प्रॉब्लम, यानी प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करना कि क्या प्रॉब्लम है, हम क्यों ये डिसीजन लेने जा रहे हैं। तो अब प्रॉब्लम्स को बेसिकली हम फाइंड आउट करते हैं। तो इसमें क्या होता है, क्लियरली बात कर लेते हैं। इसमें आता है clearly define the issues that needs to be address, यानी उस प्रॉब्लम को पता करना, उस इशू को पता करना, डिफाइन करना जिसको हमको बेसिकली सॉल्व करना है। नेक्स्ट आता है गेदर इन्फॉर्मेशन। अब जो इशू है, जो प्रॉब्लम है, उससे रिलेटेड हम इन्फॉर्मेशन गैदर करेंगे। इसमें हम क्या करते हैं, collect relevant data information to understand the context and implications of the decision, यानी रिलेवेंट डेटा, उससे रिलेटेड हम डेटा को फाइंड आउट करते हैं, इन्फॉर्मेशन को, ताकि हम उसके संदर्भ में चीज़ों को समझ सकें और डिसीजंस को इम्प्लीमेंट इम्प्लीकेशन कर सकें। थर्ड पॉइंट आता है आइडेंटिफाइंग ऑल्टरनेटिव्स, यानी कि जो भी ऑल्टरनेटिव्स हैं उनको आइडेंटिफाई करना कि कौन-कौन से ऑल्टरनेटिव्स हो सकते हैं अगर हम ये चीज़ें कर रहे हैं। तो इसमें बेसिकली हम क्या करते हैं, generate a list of possible solutions और ऑप्शंस अवेलेबल। बोला गया है कि हम इसमें लिस्ट बनाते हैं सॉल्यूशंस और जो भी ऑप्शंस हमारे पास पॉसिबल सॉल्यूशंस और ऑप्शंस अवेलेबल हैं उनकी, कि क्या-क्या सॉल्यूशंस हो सकते हैं उस प्रॉब्लम के, क्या-क्या ऑप्शंस हैं उसके अवेलेबल, उसकी लिस्ट बनाएँगे। तो बेसिकली इसमें कहने का मतलब ये है कि उसका लिस्ट बनाना सॉल्यूशंस और ऑप्शंस जो भी अवेलेबल हैं। फिर आता है हमारा fourth point, evaluating alternatives. Evaluate करना ऑल्टरनेटिव्स को, मूल्यांकन करना। अब आपने आइडेंटिफाई तो कर लिया कि क्या-क्या चीजें हैं, लेकिन अब उसका मूल्यांकन करना, इसमें क्या होता है, assess the pros and cons of each option based on criteria such as cost, feasibility and potential impact. यानी कि जितने भी ऑप्शंस आपने चूज किए हैं उसके क्राइटेरिया के बेसिस पर उसके प्रॉज एंड कॉन्स को चेक करना कि क्या एडवांटेज है, क्या डिसएडवांटेज है, जैसे कॉस्ट हो गया, फिजिबिलिटी हो गई, पोटेंशियल इंपैक्ट हो गया। फिफ्थ पॉइंट आता है लिसनर्स, मेक द डिसीजन। उसके बाद हम डिसीजन लेते हैं। इसमें क्या होता है, choose alternatives that best align with the goals and values of the organisation, यानी उस ऑल्टरनेटिव को चूज करना जो कि हमारे गोल्स और वैल्यूज को पूरा करती है, ऑर्गेनाइजेशन को अलाइन करती हूँ। सिक्स पॉइंट आता है लिसनर्स हमारा, इंप्लीमेंट द डिसीजन। अब हम डिसीजन को इंप्लीमेंट करते हैं। इसमें क्या होता है, develop a plan for execution for choosing solutions and allocate necessary resources, यानी कि हम इसमें क्या करते हैं, एक प्लान डेवलप करते हैं ताकि जो भी सॉल्यूशन हमने चूज किया उसको एग्जीक्यूट किया जा सके और फिर हम रिसोर्सेज को एलोकेट कर देते हैं। सेवेंथ पॉइंट आता है लिसनर्स हमारा, monitor and review. Monitor and review करते हैं लास्ट में हम, यानी कि इसमें क्या होता है, track the outcomes Of the decision and evaluate its effectiveness, making adjustment if needed. यानी आउटकम्स को देखना, जो भी डिसीजन के आउटकम्स है उनको देखना, फिर उनको मूल्यांकन करना, उनके इफेक्टिवनेस को, फिर जो भी एडजस्टमेंट जरूरत हो जहाँ पर भी उसको करना। तो ये कुछ decision-making के प्रोसेस थे। आई होप लिसनर्स ये समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, और जो भी नए हैं वो जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाली जितने भी वीडियोस हैं आपको टाइम टू टाइम मिलती रहें, और जितने भी हमारे चैनल पे जो भी चीज़ें इन्फॉर्मेशन जो भी इसमें अपलोड होती है वो सारी चीज़ें आपको पता चलती रहे। फिर आता है हमारा टेक्निक्स फॉर decision-making, यानी कि कौन कौन से टेक्निक्स हैं decision-making के। सबसे वन बाय वन लिसनर्स बात करेंगे तो सबसे पहला हमारा टेक्निक आता है cost benefit analysis. Cost benefit analysis क्या होता है तो इसके बारे में बात कर ले कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस के बारे में। तो इसमें क्या होता है basically weigh the expected benefit against the cost associated with each other each alternatives, यानी कि हम ए कॉस्ट के अगेंस्ट में जो एक्सपेक्टेड बेनिफिट है उसको चेक करना, जो कि बेसिकली एसोसिएटेड होता है हर एक ऑल्टरनेटिव से। नेक्स्ट आता है हमारा सेकेंड पॉइंट है स्वॉट एनालिसिस। स्वॉट एनालिसिस क्या होता है तो स्वॉट में बेसिकली लिसनर्स देखिए, स्वॉट का फुल फॉर्म ही होता है strength, weakness, opportunity and threat. तो इसमें क्या होता है कि हम क्या करते हैं, assess the strength, weakness, opportunity and threat related to each option, यानी कि जितने भी ऑप्शंस हैं हमारे पास उनके स्ट्रेंथ को देखना, वीकनेस को देखना, अपॉर्चुनिटीज को देखना और थ्रेट को देखना। नेक्स्ट आता है थर्ड पॉइंट है हमारा डिसीजन मैट्रिक्स, यानी बेसिकली जो थर्ड हमारा टेक्निक है वो आता होता है डिसीजन मैट्रिक्स। इसमें क्या होता है, using a scoring system to evaluate alternatives based on multiple criteria, यानी स्कोरिंग सिस्टम का यूज करना ताकि हम मूल्यांकन कर सके जो भी ऑल्टरनेटिव्स हैं उनके, जो कि मल्टीपल क्राइटेरिया पर बेस्ड हैं। फिर हमारा फोर्थ पॉइंट आता है लिसनर्स ब्रेनस्टॉर्मिंग। ब्रेनस्टॉर्मिंग तो आप सब जानते ही होंगे कि क्या होता है ब्रेनस्टॉर्मिंग। इसमें भी देखिए क्या करते हैं, encouraging creative thinking to generate a wide range of potential solutions, यानी इसमें हम क्रिएटिव थिंकिंग को बढ़ाते हैं ताकि हम बहुत सारे solutions, wide range of solutions को जनरेट कर सकें। नेक्स्ट आता है हमारा फिफ्थ पॉइंट है Pareto analysis. Pareto analysis basically क्या होता है लिसनर्स, पैरेटो एनालिसिस में क्या बात कही गई है तो बात करते हैं focus on identifying the most significant factors that will have the greatest impact, यानी उस सिग्निफिकेंट फैक्टर्स को, मोस्ट सिग्निफिकेंट फैक्टर्स को पहचानना, आइडेंटिफाई करना जो कि जिसका ग्रेटेस्ट इंपैक्ट पड़ता है किसी भी चीज पर। तो ये होता है पैरेटो एनालिसिस का मतलब। नेक्स्ट पॉइंट है लिसनर्स हमारा, नेक्स्ट पॉइंट आता है लिसनर्स हमारा डेल्फी टेक्निक। डेल्फी टेक्निक क्या होता है, डेल्फी टेक्निक में बेसिकली होता क्या है तो इसके बारे में बात करेंगे। तो इसमें आता है gather insights from panel of experts through multiple rounds of questioning to reach a consensus. Consensus तक पहुँचने के लिए मल्टीपल राउंड्स करना किसके, क्वेश्चन के, पैनल ऑफ एक्सपर्ट के जरिए, ताकि हमको इंसाइट्स मिल सके। तो ये होता है डेल्फी टेक्निक। फिर आता है हमारा सेवेंथ पॉइंट है, यानी कि सेवेंथ पॉइंट में क्या बताया गया है listeners, basically scenario planning. Scenario planning में क्या होता है, consider different future scenario to evaluate how various decisions may perform under changing condition. इन्हें डिफरेंट फ्यूचर सिनेरियो को कंसीडर करना ताकि हम मूल्यांकन कर सके कि कैसे सारे डिसीजंस परफॉर्म होते हैं हमारे चेंजिंग कंडीशंस में। फिर आता है हमारा next point. So next point आता है लिसनर्स हमारा जैसा कि आप देख सकते हो स्क्रीन पर, हमारा नेक्स्ट पॉइंट है रूट कॉज एनालिसिस। अब रूट कॉज एनालिसिस क्या होता है, तो इसमें बेसिकली हम बात कर लेते हैं लिसनर्स। तो इसमें रूट कॉज एनालिसिस में बेसिकली क्या होता है, just wait for a minute. इसमें हम identifying the underlying cause of the problem to address it effectively, यानी कि हम जो भी प्रॉब्लम है उसके कॉजेज को आइडेंटिफाई करते हैं ताकि उसको क्या कर सके, इफेक्टिवली तरीके से उसको हटाया जा सके। तो ये होता है root cause analysis. I hope listeners आपको वीडियो अच्छा लगा हो, समझ में आया हो। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और लिसनर सबका रिव्यू जरूर दीजिएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, सो, ताकि हम भी इससे मोटिवेट होते हैं लिसनर्स बार बार नई नई वीडियोस लाने के लिए। और so thank you so much.